शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। आज का हमारा काम और पाठ हमारा चल रहा है ऊँट चला, जो कि एक कविता है। इसमें हमने सबसे पहले आपके लिए लिए हैं कठिन शब्द। पहला शब्द है ऊँट, ऊँचा, गर्दन, बालू, पीठ, बोझ, ढोना, भला, करवट, थक कर। इन शब्दों को आप अपनी हिंदी की कॉपी पर लिखिए और साथ ही साथ आप इसको टू दो बार और लिखेंगे ताकि आपको लिखने की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। आप मेरी बात सुनिए और समझिए, हर शब्द को आप तीन बार लिखेंगे, ठीक है? इससे आपका लिखने की उसकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी और इन दस शब्दों के आप छोटे छोटे वाक्यों की मौखिक प्रैक्टिस कर लीजिए। जो कि मैं ऑनलाइन क्लास में आपसे सुनूँगी। अगला मैंने काम आपके लिए लिया है शब्द अर्थ। बालू, रेत, बोझ, वज़न, ढोना, लादना और भला यानी कि अच्छा। इन्हें आप लिखेंगे और याद भी करेंगे। आगे बढ़ते हैं और आगे का काम है ये सारे काम मैं आपको मौखिक रूप से करवा चुकी हूँ। अब ये भी ओरली आपको करवा रही हूँ मौखिक रूप से। ऊँट के नीचे से क्या क्या निकल सकता है? अगर आपने ऊँट देखा हो तो काफ़ी ऊँचा होता है तो इसके नीचे से क्या क्या निकल सकता है बच्चों? आप जैसे छोटे बच्चे निकल सकते हैं, बच्चियाँ निकल सकती है, कुत्ता निकल सकता है, भेड़ निकल सकती है, यानी जो छोटे आकार के हैं वो निकल सकते हैं, ठीक है? चलिए, ये मौखिक क्वेश्चन है आपके लिए। किन किन चीज़ों की मदद से ऊँट पर चढ़ोगे? किन किन चीज़ों की मदद से ऊँट पर चढ़ोगे? ऊँट की ऊंचाई ज़्यादा होती है, ठीक है? तो सबसे ज़्यादा हम चढ़ेंगे इसके ऊपर सीढ़ी की मदद से, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। सफ़र का सामान। ऊँची गर्दन, ऊँची पीठ पीठ उठाए ऊँट चला। बताओ, ये सब क्या क्या उठाकर चलेंगे? ये देखिए, जैसे हाथी। हाथी के बाद ये काम आपको कॉपी पर करना है। आप लिखेंगे हाथी और इस तरह से आप दो डैश लगाएँगे। पहला हाथी क्या उठा के चलता है? सूंड, गन्ना और लकड़ी।
अगला है टीचर जी, चश्मा, कॉपी और किताब। और कॉपी पर ध्यान दो आप, ये मैंने बनाया है, इस पर मैंने बिंदी नहीं लगाई है। आप इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना शुरू करिए, क्योंकि क्लास वन में इस तरह के पूरे अभ्यास में आपको करवा चुकी हूँ। पिताजी क्या लेके चलेंगे? बैग, चाहे वो ऑफिस का बैग हो और चाहे वो बाहर जाने का बैग हो। मोबाइल के बिना तो आजकल कोई भी काम हमारा पूरा नहीं होता। स्कूटर की चाबी, साइकिल की चाबी, कार की चाबी, ठीक है। अगला है शेर। शेर, खरगोश, हिरन। यहाँ पर खरगोश और हिरन से मतलब है शिकार, तो ज़्यादातर खरगोश और हिरन का शिकार वो करता है। और शावक यानी कि छोटे छोटे बच्चे जब उसके होते हैं और उनको एक जगह से दूसरी जगह सुरक्षित स्थानों पर ले जाना होता है तो शेर के छोटे बच्चे को शावक कहते हैं। वो अपने मुंह में दबा के उनको उठा के ले जाके और गुफा के अंदर छुपा देता है, मांद के अंदर छुपा देता है, ठीक है। अब दादाजी, दादाजी क्या लेके चलेंगे? ऐनक लेके चलेंगे, छड़ी लेकर चलेंगे और थैला भी लेकर चलेंगे, ठीक है बच्चों। तो इस काम को आप पहले कॉपी पर करेंगे, पहले किताब में भरिए इस काम को, और किताब में भरने के बाद इस काम को बिल्कुल ऐसे जैसे मैंने अभी आपको समझाया है इसी तरीके से आप इस काम को अपनी कॉपी पर करिए, ठीक है। चलिए, तो आज का काम इतना ही है और साथ साथ आप इस काम को याद भी करेंगे, ठीक है बच्चों। चलिए, सुंदर हैंडराइटिंग बनाइए, थोड़ा दूरी बनाकर लिखें। जैसे ये देखिए, मैंने बिल्कुल चिपका चिपका के नहीं लिखती हूँ, थोड़ा बड़ा लिखती हूँ ताकि हर अक्षर की बनावट एकदम साफ सुथरी हो, ठीक है। तो इसी तरह से आप भी अभ्यास करेंगे। चलिए बच्चों, ओके बच्चों।